Hey everyone, welcome to my cooking channels. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो ठंडियाँ आ गई है और ठंडियों में हरी हरी सब्जियाँ भी आने लगी है और आज मैं बना रही हूँ बथुआ का रायता, दही के दही के साथ में बथुआ का रायता। तो बहुत ही हेल्दी रहता है, इसमें आयरन होती है, कैल्शियम होती है और ये बहुत ही स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर बथुआ लिया है, मैंने इसको अच्छे से साफ़ कर लिया, इसकी मिट्टी निकाल दी है और इसे अच्छे से धो लिया था। अब इसे मैं गैस पर चढ़ा दूँगी। दो से तीन मिनट के लिए बॉईल करेंगे और इसे तेज़ आंच पे ही बॉईल कर लेना है और ये अच्छे से बॉईल हो जाएगा दो से तीन मिनट में। और हम इसको इसी तरह अच्छे से बॉईल कर लेंगे। मैंने इसके सारे पत्ते एक एक तोड़े हैं, इसमें मैं खेत में से लेके आई थी तो ये इनमें बहुत ज़्यादा मिट्टी लगी, अच्छे से धोया भी था। तो आप भी इसी तरह इसको अच्छे से धो लीजिएगा इस तरीके से। अब इसे मैं यहाँ पे ठंडा करके इसको पीस लूँगी। तो उससे पहले मैं इसको ठंडे होने के लिए रख देती हूँ। साथ में मैं दही को फेंट लूँगी। मैंने दही लिया है और आप चाहो तो मट्ठा भी ले सकते हो। तो मैंने दही को अच्छे से मठ लिया है और अब इसे मैं साइड में रख दूँगी। और साथ ही जो मैंने बथुआ को बॉईल किया था तो उसको भी मैं हल्का सा दरदरा पीस लूँगी, मतलब चॉपर में चॉप कर लूँगी। मुझे ज़्यादा महीन नहीं पीसना था, हल्का दरदरा रखना था, तो इसलिए मैंने मिक्सी की जगह चॉपर लिया है। तो यहाँ इसमें मैंने एक हरी मिर्ची भी डाल दिया था साथ में, वो भी अच्छे से चॉप हो जाएगी। और ये अच्छे से चॉप हो गया तो इसे मैं निकाल लेती हूँ एक बाउल में। तो साइड में मैं इसको निकाल कर रख देती हूँ। और अब मैं गैस पर कढ़ाई रखकर इसमें तड़का लगाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने गैस ऑन कर दी है और उस पर कढ़ाई रख दिया है। और अब इसमें आप चाहो तो घी कर सकते हो, लेकिन ये ज़्यादातर सरसों के ऑयल का ही तड़का लगता है। हमारे गांव में तो दिए में डालकर तड़का लगाया जाता है, दिए को आग पर रखकर, लेकिन हम गैस में, गैस पे बना रहे हैं तो कढ़ाई में मैंने ऑयल कर दिया, ऑयल पक गया है। इसमें मैंने दो लाल मिर्च ली है, सरसों ली है, जीरा लिया है, हींग लिया है, चारों एक साथ डाल दिए हैं और अच्छे से इनको पका लेंगे। साथ ही अगर आप अदरवाइज़ खाना चाहते हो तो लहसुन प्याज कर सकते हो, नहीं तो इनको स्किप कर सकते हो। और अब इनको अच्छे से पका लीजिए और कुछ सूखे मसाले भी मैं इसमें ऐड कर लूँगी। तो ये अच्छे से पक गए हैं। तो अब मैं इसमें सूखे मसाले ऐड करूँगी। साथ ही टेस्ट अनुसार नमक लिया है, आधा चौथाई चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है। आप नहीं लेना चाहते तो स्किप कर सकते हो। और अब इसे ज़रा सा पका लेंगे और अच्छे से पकने के बाद में फिर इसमें मसाला पक जाएगा। तो इसमें हम जो बथुआ हमने ग्रेट किया है यानी कि चॉप किया है उसको इसमें डाल देंगे और उसे भी अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए यूं ही भून लेंगे।
तो आप इस तरीके से इसको भून लीजिएगा। और मैंने इसको इसी तरह लगातार चलाते हुए इसको अच्छे से भून लिया है। नीचे लगने नहीं देना, इसको चलाते रहना है। तो ये अच्छे से अपना पूरा पानी सूख जाएगा इसका और ये ऑयल छोड़ने लगेगा। तो ये अच्छे से पक गया है और अब इसमें मैं जो ये पकने के बाद में इसको मैं गैस को बंद कर दूँगी और गैस की मात्रा हमें धीमी मात, गैस धीमी रखनी है जब पकाना होता है तब। तो गैस मैंने बंद कर दिए है और दो तीन मिनट के लिए इसको ऐसे ही रख दिया है। ये ठंडा हो हो गया है तो अब इसमें मैं जो दही मैंने मठा था उसको डाल दूँगी। तो इसी तरह आप भी दही को मठ कर डाल सकते हो। अगर आप इसकी जगह छाछ लेना चाहते हो यानी छाछ यानी कि मट्ठा तो वो भी आप इसमें डाल सकते हो। और इसी तरह इसको मिक्स करके आप इसे पूरी पराठा, चावल किसी के भी साथ में सर्व कर सकते हो। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी बना है। मैंने, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आप दोबारा फिर ज़रूर बनाओगे एक बार बनाने के बाद में। तो ये थी मेरी आज की रेसिपी। अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिए। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.